Hello everyone, welcome to KNOWLEDGE PLUS। इस वीडियो लेक्चर में हम ncert class 6 के Geography का Chapter 4 पढ़ने जा रहे हैं। इसके पहले ऑलरेडी हम लोग 3 चैप्टर पढ़ चुके हैं। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देख लें। इसके पहले वाले वीडियो में हम मूवमेंट ऑफ अर्थ के, मोशन ऑफ अर्थ के बारे में पढ़े थे, जिसमें वो रोटेशन मोशन और रिवोल्यूशन मोशन के बारे में पढ़ चुके थे। दिन और रात क्यों होता है, सीजन क्यों चेंज होता है, सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन क्या होता है, ये सब चीज़ के बारे में हम लोग पढ़ चुके थे। विंटर सोलेस्टाइस क्या होता है, समर सोलेस्टाइस क्या होता है, इक्विनॉक्स क्या होता है, और भी कई ऐसे सारे टॉपिक्स हम लोग पढ़े थे। इस चैप्टर का नाम है मैप्स। तो आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। यदि आप class 6 के स्टूडेंट हैं या फिर किसी competitive exams की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल है, ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें यदि आप इस चैनल पर नए हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का चैप्टर। चैप्टर 1 में हम लोग ये पढ़े थे ग्लोब के बारे में। ग्लोब क्या होता है? Model of earth is called globe, यानी अर्थ के मॉडल को हम लोग ग्लोब बोलते हैं। और लेकिन ग्लोब के पास कुछ लिमिटेशन है। लिमिटेशन क्या है? हम लोग उसको हमेशा कैरी नहीं कर सकते, वो काफ़ी बल्कि होता है, मतलब कि कहीं ले जाने में दिक्कत होता है उससे। तो उस दिक्कत को कम करने के लिए, थोड़ा सुविधाजनक बनाने के लिए हम लोग मैप का सहारा लेते हैं। हम लोग यदि अर्थ को एज अ होल पढ़ना जब चाहें, जब पूरे अर्थ को पढ़ना चाहें, मतलब अर्थ को एक ऑब्जेक्ट मान के पढ़ना चाहें, तो उस समय हम लोग ग्लोब को यूज कर सकते हैं। Globe can be useful when we want to study the earth as a whole, but when we want to study only a part of the earth, लेकिन हम लोग यदि अर्थ के एक हिस्सा को पढ़ना चाहें, जैसे हम लोग यदि पूरे अर्थ को पढ़ना चाह रहे हैं एक ऑब्जेक्ट के रूप में, तो हम लोग ग्लोब का सहारा ले सकते हैं। लेकिन जब हम लोग अर्थ के किसी एक पार्टिकुलर पार्ट के बारे में पढ़ना चाहें, जैसे कैसे किसी खास कंट्री के बारे में, किसी खास ओशियन के बारे में, किसी खास कंटिनेंट के बारे में, तो हम लोग को ग्लोब नहीं बल्कि मैप का सहारा लेना पड़ेगा। मतलब किसी भी कोई एक पार्टिकुलर जगह, जैसे कंट्री हो गया, स्टेट हो गया, डिस्ट्रिक्ट या टाउन, कोई भी, मतलब एक पार्टिकुलर पार्ट के बारे में पढ़ना हम लोग को जरूरत पड़ेगा। जब हम लोग पढ़ना चाहेंगे तो हम लोग को मैप का सहारा लेना पड़ेगा। तो मैप क्या है? मैप एक तरह का रिप्रेजेंटेशन है। A map is a representation और a drawing of earth surface और a part of it drawn on a flat surface. यानी कि अर्थ का एक पार्ट को, अर्थ के किसी एक हिस्से को फ्लैट सरफेस पे दर्शाना ही मैप है। अर्थ एक तरह, मैप एक तरह का ड्राइंग है अर्थ सरफेस का, या अर्थ के सरफेस के किसी एक हिस्से का एक फ्लैट सरफेस पे। लेकिन आप ये सोच सकते हैं, अर्थ तो हम लोग पढ़े थे कि एक राउंड शेप का होता है, स्फीयर शेप का होता है, तो एक स्फेरिकल शेप को मैप में कैसे दर्शाया, दर्शाया जा सकता है? तो हाँ, ये बात सही है, it is impossible to flatten a round shape completely, यानी कि एक राउंड शेप को कंप्लीटली फ्लैटन नहीं किया जा सकता। फिर भी हम लोग उसको कोशिश करते हैं अपने सहूलियत के लिए, अपने सुविधा के लिए। एटलस मैप को बुक को बोलते हैं, मतलब कि एक ही जिस बुक में बहुत सारे मैप दिया रहता है उसको हम लोग एटलस बोलते हैं।
एटलस भी डिफरेंट साइज का होता है, डिफरेंट मेजरमेंट का होता है। मैप हम लोग को ग्लोब का सारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, बल्कि ग्लोब से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, यानी कि map provide more information than a globe. यदि आपसे पूछा जाए कि मैप यूजफुल है या ग्लोब, मतलब कि इसमें इन्फॉर्मेशन ज़्यादा होता है, तो हम लोग बोलेंगे मैप में इन्फॉर्मेशन ज़्यादा होता है। मैप भी डिफरेंट टाइप का होता है, इसमें से कुछ नीचे यहाँ पे बताया गया है। जैसे यहाँ पे फिजिकल मैप के बारे में बताया गया है। फिजिकल मैप क्या होता है, तो मैप जिसमें नेचुरल फीचर दिखाया जाता है, अर्थ का नेचुरल फीचर जैसे river, mountain, plateau, plains, oceans, rivers, ये सब के बारे में पढ़ाया जाता है, तो उसको हम लोग फिजिकल मैप बोलते हैं। यानी कि map showing natural features of earth such as mountains, plateau, plains, river, ocean, C T C are called physical और रिलीफ मैप्स। इसके नेक्स्ट आता है पॉलिटिकल मैप्स। पॉलिटिकल मैप्स मतलब किसी कंट्री का जो पॉलिटिकल बाउंड्री होता है या स्टेट का जो पॉलिटिकल बाउंड्री होता है उसके आधार पर जो मैप बनाया जाता है उसको हम लोग को पॉलिटिकल मैप बोलते हैं। Map showing cities, town and villages, ऐसा मैप जिसमें city, town, village, country, state ये सब के बारे में दिया रहे तो उसको हम लोग पॉलिटिकल मैप बोलते हैं। जैसे मान लीजिए कि एक मैप है किसी कंट्री का, इस तरह का एक कोई मैप है किसी कंट्री का, या फिर इंडिया का मैप बनाने की कोशिश करते हैं, ये बस रिप्रेजेंटेशनल पर्पज़ के लिए है। मान लीजिए कि इस तरह का बन, बनाए हैं, तो इसमें यदि हम लोग दिखाते हैं कि यहाँ पे एक रिवर है, यहाँ पे माउंटेन है, यहाँ पे प्लेट्यू है, इधर आइलैंड है, है ना, इस तरह से हम दिखाते हैं तो उसको बोलेंगे हम लोग फिजिकल मैप। और उसी मैप में यदि हम लोग दिखाएं, जैसे एक मैप है तो इसमें यदि हम लोग दिखाएं इस तरीके से कि ये दूसरा स्टेट है, ये इस स्टेट है, ये तीसरा स्टेट है, ऐसे एक अलग स्टेट है, एक अलग स्टेट है, तो इसको हम लोग बोलेंगे पॉलिटिकल मैप। तो फिजिकल मैप और पॉलिटिकल मैप आई थिंक समझ में आया होगा, यदि नहीं समझ में आया तो वीडियो को दोबारा सुन लें यहाँ पे। नेक्स्ट होता है थीमेटिक मैप। थीमेटिक मैप क्या होता है, तो जो एक पार्टिकुलर थीम पे बेस्ड होता है। थीम कहने का मतलब कि एक ऐसा मैप जिसमें सोइल के बारे में बताया गया, मिट्टी के बारे में बताया गया, तो एक पार्टिकुलर थीम है कि इसमें सिर्फ मिट्टी के बारे में वर्णन किया गया, कहाँ पे रेड सॉइल है, कहाँ पे ब्लैक सॉइल है, कहाँ पे लेटराइट सॉइल है, कहाँ पे येलो सॉइल है, इस तरह का। या फिर ए, कोई एक खास फीचर के बारे में, पानी के बारे में बताया गया है कि कहाँ पे किस तरीके का पानी मिलता है, कहाँ का पानी ज़्यादा पोल्यूटेड है, या फिर रेनफॉल बताया गया है, यानी कहाँ कितना ज़्यादा रेनफॉल होता है, कहाँ वर्षा ज़्यादा होती है, कहाँ कम होती है, इस तरीके का जिसमें थीम बेस्ड होता है तो उसको हम लोग थीमेटिक मैप बोलते हैं, जो एक खास इन्फॉर्मेशन पे फोकस होता है। Some maps focus on a specific information, जैसे रोड हो गया, रोड के बारे में बताना किसी मैप में, रेनफॉल के बारे में बताना, या फिर फॉरेस्ट के डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बताना, इंडस्ट्रीज के डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बताना कि किस स्टेट में ज़्यादा इंडस्ट्री है, उसको हम लोग थीमेटिक मैप बोलते हैं। यानी इस तरीके से हम देखें यहाँ पे मैप बेसिकली तीन तरह का होता है, फिजिकल मैप, पॉलिटिकल मैप और थीमेटिक मैप। आगे बढ़ते हैं, मैप का क्या कंपोनेंट क्या होता है, मैप का क्या कंपोनेंट है, मतलब किस किस चीज़ से मिलाकर मैप बनता है। तो मैप का मेनली तीन कंपोनेंट होता है, एक होता है डिस्टेंस, डायरेक्शन एंड सिंबल। यानी कि पहला जो मैप कंपोनेंट है मैप का वो है डिस्टेंस, दूरी, दूसरा है डायरेक्शन यानी कि दिशा, और सिंबल।
तो डिस्टेंस के बारे में पहले देखते हैं। यहाँ पे एक टर्म आता है स्केल। जैसे आप समझ सकते हैं, मान लीजिए कि कोई देश है, कोई कंट्री है जो लगभग तीन हज़ार किलोमीटर लेंथ में है, इतना ही लगभग बत्तीस सौ किलोमीटर उसका चौड़ाई है, या फिर ये लंबाई है या चौड़ाई है, इस तरीके से लेंथ ब्रेथ इतना है, तो उसको मैप बनाना है, तो उसके मैप को उतना बड़ा पेपर कहाँ से लाया जाएगा? तो उसके लिए क्या करते हैं कि स्केल लेते हैं। जैसे आप मैप में देखे होंगे लिखा ऐसे रहेगा कि one centimetre equal to hundred kilometre, इस तरीके से स्केल ले लिए। यानी कि यदि बत्तीस सौ किलोमीटर का हम लोग को मैप बनाना है तो यानी कि उसके लिए बत्तीस सेंटीमीटर का पेपर चाहिए, ठीक है। तो इसको हम लोग स्केल बोलते हैं, यानी कि एक सिंबल, एक डिस्टेंस को यूनिट मान लिया जाता है, एक पार्टिकुलर डिस्टेंस को यूनिट में। जैसे यहाँ पे सौ किलोमीटर को एक यूनिट मान लिए तो बत्तीस सौ किलोमीटर यानी बत्तीस यूनिट। और भी बड़ा ले सकते हैं, स्केल बड़ा छोटा अपने मैप के हिसाब से लेते हैं, मतलब कितने एरिया का मैप बना है और कितना बड़ा हमारे पास पेपर है, इस आधार पे जो है स्केल डिपेंड करता है। तो स्केल क्या होता है कि the ratio between actual size on the ground, ground पे जो एक्चुअल, एक्चुअल साइज है और जो मैप में शो किया गया है, जैसे ग्राउंड पे यदि साइज है बत्तीस सौ किलोमीटर, अब मैप में शो किए हैं हम लोग बत्तीस सेंटीमीटर, है ना, तो इसको हम लोग डिवाइड कर देंगे तो हम जो भी क्वोशेंट आएगा वो लिखाएगा स्केल उसका। तो लिखेंगे मैप में अधिकांशतः आप देखे होंगे लिखा हुआ होता है one centimetre equal to hundred kilometre या फिफ्टी किलोमीटर, आप मैप में अधिकांशतः देखे होंगे। जैसे यहाँ पे दिखाया भी गया है कि यदि कोई बच्चा के स्कूल के और घर के बीच में दस किलोमीटर का अंतर है, तो यदि मान लीजिए कि यह स्कूल एक घर है और यह स्कूल है, है ना, ये होम है यह स्कूल है, दोनों के बीच में दस किलोमीटर का अंतर है, उसको मैप बनाना है तो क्या करेगा, यूनिट मान लिया जाए कि one centimetre equal to two kilometre, दो किलोमीटर के एक यूनिट मान लिया है, तो इसका मतलब कि दस किलोमीटर में पाँच सेंटीमीटर लगेगा, यानी कि उसको पाँच सेंटीमीटर का मैप बनाना पड़ेगा। तो हो गया। तो स्केल के आधार पे मैप को फिर दो तरीके में बांटते हैं, एक होता है स्मॉल स्केल मैप, एक होता है large scale map. Small scale map क्या होता है कि जहाँ पे एक छोटे एरिया का मैप बनाया जाता है, जैसे यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि when large area like continent और countries are to be shown on a paper, जब एक बहुत बड़े एरिया का जब हम लोग बनाते हैं, मतलब कि कंटिनेंट का या कंट्री का, तो स्केल हमारा थोड़ा बड़ा होता है। स्केल जो है one centimetre equal to kilometre में या फिर थाउजेंड किलोमीटर में चला जाता है, तो उसको हम लोग स्मॉल स्केल मैप बोलते हैं। लेकिन जब लोग छोटे एरिया का मैप बनाते हैं, जैसे अपने गांव का बनाते हैं या शहर एक छोटे एरिया का बनाते हैं, तो वहाँ पे स्केल छोटा होता है, तो उसको हम लोग लार्ज स्केल मैप बोलते हैं। तो लार्ज स्केल मैप में हम लोग को ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलता है, क्योंकि यहाँ पे छोटे एरिया का मैप बनाना होता है तो हम लोग ज़्यादा इन्फॉर्मेशन को उसमें बता सकते हैं। अब यहाँ पे मैप का दूसरा कंपोनेंट है डायरेक्शन। तो मैप में आप देखे होंगे, मैप में यहाँ पे एक एरो दिया रहता है और लिखा रहता है एन, यानी नॉर्थ, यानी मैप में नॉर्थ डायरेक्शन ऊपर होता है। तो ऊपर जब नॉर्थ डायरेक्शन है तो नीचे वाले को साउथ बोलते हैं, इधर वाले को ईस्ट बोलते हैं, इधर वाले को वेस्ट बोलते हैं।
आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है कि most map contain an arrow marked with letter N at the upper right hand corner, है ना। मैप के यहाँ पे रहता है राइट हैंड कॉर्नर में ऊपर की तरफ लिखा रहता है एन, इसको नॉर्थ लाइन बोलते हैं, यानी कि ऊपर तरफ नॉर्थ है, उसके नीचे साउथ हो गया। फिर से हम बता देते हैं, ऐसे दिया है नॉर्थ हो गया तो नीचे साउथ हो गया, फिर इधर ईस्ट हो गया और इधर वेस्ट हो गया, है ना। तो ये चारों डायरेक्शन जो है नॉर्थ ईस्ट वेस्ट और साउथ, इस चारों डायरेक्शन को हम लोग कार्डिनल डायरेक्शन बोलते हैं। इस चारों को हम लोग कार्डिनल डायरेक्शन बोलते हैं। जैसे यहाँ पे दिखाया जा रहा है, यहाँ पे देखिए, यहाँ है ऐसे नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ये चारों को कार्डिनल डायरेक्शन बोलते हैं। और ये चारों जो है north east south east south west north west, तो इसको हम लोग इंटरमीडिएट डायरेक्शन बोलते हैं। ये चारों को हम लोग इंटरमीडिएट डायरेक्शन बोलते हैं। यहाँ पे आपको एक फिगर दिख रहा होगा, ये जो है इसको कंपास नीडल बोलते हैं। इसका यूज कहाँ किया जाता है, तो इसका यूज डायरेक्शन पता करने में यूज किया जा, यूज होता है। क्यों? इसमें एक मैग्नेट होता है, यहाँ जो दिख रहा है ये मैग्नेट होता है, और मैग्नेट का एक प्रॉपर्टी होता है कि हमेशा नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में होता है। तो इससे हम लोग को पता चल जाता है जिधर ये मैग्नेट का नीडल है उधर नॉर्थ और साउथ है, बाकी उससे दूसरे डायरेक्शन का पता हम लोग कर लेते हैं। तो इसको हम लोग कंपास नीडल बोलते हैं। इसका यूज किया जाता है डायरेक्शन पता करने में। एक इंस्ट्रूमेंट है जो मेनली ये नाविक के द्वारा, मतलब कि समुद्र में इसको यूज किया जाता है, जो जहाज चलाते हैं सेलर लोगों के द्वारा इसका यूज किया जाता है। थर्ड सिंबल, तो हम जैसा कि हम बताए थे कि मैप का तीन कंपोनेंट होता है, पहला होता है डिस्टेंस, दूसरा डायरेक्शन, तीसरा सिंबल। तो इसमें क्या है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे किसी कंट्री का मैप बनाना है या किसी सिटी का मैप बनाना है, तो सिटी में मान लीजिए कि यहाँ पे मंदिर है, यहाँ पे पानी का सोर्स है जैसे चापाकल हो या कुआँ हो, यहाँ से एक नदी बहता है, यहाँ किसी का, यहाँ स्कूल है, यहाँ अस्पताल है, यहाँ पे बस स्टैंड है। इस तरीके से वो सिटी का मैप बनाना है। तो हम लोग वहाँ पे कैसे करेंगे, जैसे कैसे बताएंगे कि वहाँ पे मंदिर है, मंदिर का फोटो बनाना पड़ेगा, फिर वहाँ पे नदी का फिर उस तरीके से एक फोटो टाइप का बनाना पड़ेगा, स्कूल का फोटो बनाना पड़ेगा, तो मैप बनाना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा। इसलिए उसके लिए एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है। इंटरनेशनल कन्वेंशन मतलब कि सारे देश, दुनिया में जितने देश हैं सब मिलकर एक समझौता किए, कन्वेंशन पे साइन किए, एक एग्रीमेंट किए, ऐसा बोल सकते हैं कि there is an agreement between regarding the use of this symbols. मतलब कि कौन सा सिंबल को हम किस तरीके से यूज करेंगे, इसके लिए एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट है। इसको हम लोग कन्वेंशनल सिंबल बोलते हैं। कन्वेंशनल सिंबल मतलब कि जिसपे पूरे कंट्री का एक एग्रीमेंट है, सारे कंट्री उस पर रेडी है क्या हम इस सिंबल को यूज करेंगे। जैसा कि कुछ सिंबल आप यहाँ देख सकते हैं, बड़ा कर देते हैं। जैसे रेलवे लाइन के बारे में यदि दिखाया गया है तो रेलवे लाइन तीन तरह का होता है, एक होता है ब्रॉड गेज, मीटर गेज और रेलवे स्टेशन यहाँ पे, और एक होता है नैरो गेज, तो नैरो गेज का इसमें सिंबल नहीं दिया है, तो ब्रॉड गेज का सिंबल इस तरीके से होता है, मीटर गेज का सिंबल ऐसा होता है और रेलवे स्टेशन का सिंबल ऐसा होता है। तो इंटरनेशनल कन्वेंशन है, मतलब कि किसी भी कंट्री में मैप बनेगा तो यही सिंबल यूज किया जाएगा। नेक्स्ट है रोड है। रोड मेटल्ड और अनमेटल्ड, मतलब कि मेटल्ड मतलब जो ऑल वेदर रोड है, मतलब बारह महीना यूज होता है। अनमेटल्ड मतलब जो मिट्टी का रोड, नॉर्मल कच्चा रोड जिसको बोलते हैं, तो उसका सिंबल ऐसे यूज किया जाता है। बाउंड्री यदि इंटरनेशनल बाउंड्री है तो इस तरीके से शो करते हैं। आपके घर में यदि कोई मैप हो अभी तो आप देख सकते हैं, वहाँ पे इंडिया का बाउंड्री के पास ऐसा दिया रहेगा, स्टेट का बाउंड्री ऐसा होता है और डिस्ट्रिक्ट का बाउंड्री ऐसा होता है। रिवर इस तरीके से शो किया जाता है, कुआँ ऐसे एक डॉट, ब्लैक डॉट, यह टैंक, कैनाल, ब्रिज, है ना, इस तरीके से शो करते हैं। उसी तरह से टेम्पल, चर्च, मॉस्क वगैरह का भी है, जैसे टेम्पल को इस तरीके से शो करते हैं, मॉस्क को ऐसे, चर्च को ऐसे शो करते हैं। पोस्ट ऑफिस को हम लोग पीओ लिखते हैं, पुलिस स्टेशन को पीएस लिखते हैं, टेलीग्राफ ऑफिस और पोस्ट ऑफिस को यदि रहा था उसको पीटीओ लिखते थे, अब तो टेलीग्राफ ऑफिस बंद ही हो गया है। और फिर यहाँ पे सेटलमेंट यानी किसी को घर है, किसी मोहल्ला है, ग्रेवयार्ड यानी कि जहाँ पे चारागाह है, ट्री ग्रास, सबका अपना एक सिंबल है, हर चीज़ का एक सिंबल है। तो ये जो है इंटरनेशनल कन्वेंशन है, आप ये ध्यान रखिएगा। एक यूनिवर्सल लैंग्वेज है, मतलब कि ऐसा लैंग्वेज जो सारे कंट्री मानता है जिसको, है ना। और भी कलर का भी इसी तरह से है कि ब्लू कलर जो है पानी के लिए शो किया जाता है, ब्राउन कलर माउंटेन के लिए शो किया जाता है, येलो कलर प्लेटू के लिए शो किया जाता है, ग्रीन कलर प्लेन के लिए शो किया जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे एक किसी चीज़ का सिंबल है, यहाँ पे रेलवे लाइन है, है ना, यहाँ पे पीएस यानी कि पुलिस स्टेशन है, ये मंदिर ये शो किया रहा है, आप यहाँ पे साइन देख सकते हैं इस तरह से। सॉरी, ये मॉस्क है, यहाँ पे ये मॉस्क का सिंबल था, मंदिर यहाँ है, ये रिवर है, है ना, ये स्कूल है यहाँ पे। तो इस तरीके से। अब यहाँ पे दो टर्म आता है कि कहता है स्केच। स्केच क्या होता है? तो स्केच एक तरह का ड्राइंग है जो एक मेमोरी बेस्ड होता है, मतलब कि अनुमान लगा करके जब कोई नक्शा बनाता है, जैसे मान लीजिए कि आप कहीं घूमने गए, मान लीजिए कि आप कोई शहर घूमने गए और आप आए अपने गांव, तो वहाँ पे आपसे कोई दोस्त आपसे पूछ रहा है कि वहाँ क्या क्या घूमा, तो आप स्केच बना रहे हैं ऐसे कि हम यहाँ पे पहले बस स्टैंड से उतरे, यहाँ से ऐसे रोड से गए, फिर इधर एक रोड से गए, यहाँ पे एक होटल मिला था वहाँ हम लोग खाए, फिर वहाँ से ऐसे आगे बढ़े। इस तरीके से आप एक स्केच बना रहे हैं, ऐसे कुछ कुछ बता रहे हैं कि आप यहाँ, हम यहाँ पे ऐसे घूमने गए थे, चिड़ियाघर यहाँ पे था, है ना, फिर रेलवे स्टेशन यहाँ पे देखे। तो इस तरीके से उसको हम लोग स्केच बोलते हैं, यानी स्केच एक मेमोरी बेस्ड होता है। Sketch is a drawing mainly based on memory and spot observation and not to scale. मतलब स्केच को स्केल नहीं कर सकते, जैसे पीछे वाले में स्केल था ना मैप में कि एक सेंटीमीटर को इतना किलोमीटर बोलते हैं, तो उसी तरह से स्केच को हम लोग स्केल नहीं करते हैं। स्केच मेमोरी बेस्ड होता है, इमेजिनरी होता है, एक तरह से बोल सकते हैं। प्लान क्या है? तो plan is a drawing of a small area on large scale, मतलब एक छोटे एरिया को एक बड़े स्केल पे, बड़े स्केल कहने का मतलब कि जैसे पढ़े थे ना large scale map, small scale map, तो लार्ज स्केल मैप क्या होता था, जिसका स्केल छोटा होता था।
ये प्लान कहने का मतलब है कि जैसे आप घर बनाने के लिए सोच रहे हैं तो आप एक पेपर पे ऐसे ड्रॉ कर रहे हैं कि घर के यहाँ पे गेट होगा और यहाँ पे इस तरीके से एक गैलरी होगा, फिर इधर एक रूम बनाएंगे, इधर किचन बनाएंगे, इस तरीके से। तो ये प्लान हुआ, यानी कि एक छोटे एरिया के लिए मैप बनाना। तो छोटे एरिया का मैप जो बनता है क्या होता है, लार्ज स्केल मैप होता है। तो वही चीज़ यहाँ पे बताया गया कि plan is a drawing of a small area on a large scale. तो इसी को हम लोग प्लान बोलते हैं। तो इसी के साथ ही चैप्टर समाप्त हुआ। आइए हम एक बार रिकॉल कर लेते हैं कि क्या-क्या इसमें हम लोग पढ़े। तो इसमें हम लोग पढ़े मैप के बारे में, ग्लोब, पहले ग्लोब के बारे में रिवाइज किए कि ग्लोब क्या होता है और हम लोग को मैप की ज़रूरत क्यों है, क्योंकि हम लोग ग्लोब को हर जगह यूज नहीं कर सकते, ग्लोब को कैरी करना ईजी नहीं है, फिर ग्लोब में सारा इन्फॉर्मेशन नहीं आ सकता। हाँ, ग्लोब तब यूजफुल है जब अर्थ को एक कन-, एक ऑब्जेक्ट के रूप में पढ़ रहे हैं एज अ होल, लेकिन यदि हम लोग किसी अर्थ के खास हिस्से के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो हम लोग को मैप का सहारा लेना पड़ेगा। मैप क्या है, मैप में क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिलता है, कितने तरह का मैप होता है, political, physical, thematic map, scale के बारे में पढ़े, मैप का क्या क्या कंपोनेंट है, डिस्टेंस है, डायरेक्शन है, सिंबल है, ये सब पढ़े हम लोग। फिर डायरेक्शन के बारे में पढ़े, कार्डिनल डायरेक्शन क्या होता है, इंटरमीडिएट डायरेक्शन क्या होता है, इसके बारे में पढ़े, सिंबल के बारे में पढ़े। तो आइए एक बार इसका क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि what are the three components of a map, तो मैप का तीन कंपोनेंट क्या क्या है, तो फर्स्ट है डायरेक्शन, दूसरा है डिस्टेंस, तीसरा है सिंबल। फोर कार्डिनल डायरेक्शन, तो नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट और साउथ, ये चारों कार्डिनल डायरेक्शन है। What do you mean by the term the scale of the map, तो the ratio between actual distance on the earth divided by, uh, distance on the map, इसको हम लोग स्केल बोलते हैं। How are maps more useful than a globe, तो क्योंकि ग्लोब, uh, मैप में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होता है ग्लोब से, है ना, map has more information than a globe. Distinguish between map and a plan, map और प्लान में अंतर बताना है। तो मैप में क्या होता है कि एक पर्टिकुलर स्केल होता है, लेकिन प्लान में ऐसा कोई स्केल नहीं होता है। मैप एक बड़े एरिया का छोटे लेवल पे होता है और प्लान क्या होता है, छोटे एरिया का बड़े लेवल पे बनाया जाता है, लार्ज स्केल होता है। फिर which map provided detailed information, कौन से मैप में डिटेल इन्फॉर्मेशन मिलता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे जिसमें सिंबल हो, डायरेक्शन हो और स्केल दिया हो, इस मैप में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलता है, है ना, सिंबल के सहारे जिसमें दिखाया जाता है। How do symbol help in regarding map, मतलब मैप में किस तरह से सिंबल हेल्प करता है, तो सिंबल जो है एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है और इंटरनेशनली वैलिड है, मतलब कि दूसरा कंट्री भी यही सिंबल यूज करता है। तो यदि कोई मैप दूसरे कंट्री में बना है या फिर दूसरे कंट्री का मैप है तो हम लोग उसको आसानी से समझ सकते हैं, क्योंकि हर जगह यही सिंबल यूज किया जाता है। टिक द करेक्ट है कि map show distribution of forest are, मतलब कि ऐसा मैप जिसमें फॉरेस्ट का डिस्ट्रीब्यूशन शो किया गया उसको हम लोग क्या बोलेंगे, तो उसको थीमेटिक मैप बोलेंगे। आप यहाँ पे थीमेटिक मैप यहाँ देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे, यहाँ पे है ना कि such map focus on specific information such as road, rainfall, distribution of forest, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फॉरेस्ट, इसको हम लोग थीमेटिक मैप बोलेंगे।
ब्लू कलर क्या होता है, तो ब्लू कलर पानी को दिखाता है, तो वाटर बॉडी इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा वाटर बॉडी, इसका होगा थीमेटिक, इसका water bodies. Compass is use to, तो टू फाइंड द डायरेक्शन, है ना। Scale is necessary for a map, sketch के लिए नेसेसरी नहीं होता है। तो ये चैप्टर आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं, और भी वीडियो लेक्चर देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।